आदाब नाजरीन, मैं हूँ रियाज चौधरी और आप देख रहे हैं the world relation. इस वक्त की एक बड़ी खबर लेके आपके बीच हाजिर के राजौरी पुलिस की जानिब से दो लड़कों को हिरासत में लिया जो एक नाबालिग लड़की को लेकर फरार हो रहे थे। ये तस्वीरें आप इस वक्त की बराह रास्त ज़िला राजौरी के चिंगस इलाका की देख रहे हैं, जहाँ पे गुज़श्ता रात देर रात जो है वो पुलिस की जानिब से एक नाका जो है वो लगाया गया था और इस दौरान वहाँ पे गाड़ियों की चेकिंग भी जो है वो जारी थी और पुलिस को जैसे ही इतलात मौसूल हुई कि कुछ लोग जो है वो एक लड़की को लेकर फ़रार हो रहे थे और इस दौरान पुलिस की तरफ से एक टेंपू को जो है वो रोका गया, जिसमें दो लड़के और एक नाबालिग लड़की जो है वो बताई जा रही है और इस लड़की का तल्लुक जो है वो सूबा कश्मीर से है, जिसको दो लड़के लेकर फ़रार हुए हो रहे थे। इन तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि एक लड़का जो बताया जा रहा है कि इस लड़की का कज़न ब्रदर है, वो इस मामले में पूरी तरह मुलव्वस था। उसकी साजिश से जो है वो राजौरी का एक रिहायशी जो लेकर लड़की को लेकर फ़रार हो, हो रहा था और पुलिस को जैसे ही इतलात मौसूल हुई, गाड़ी की चेकिंग जो है वो की गई और जब उनसे पूछताछ की गई तो इंकशाफ में ये पाया गया कि ये दोनों लड़के जो हैं वो एक नाबालिग लड़की को लेकर फ़रार हो रहे थे और जिसके नतीजे में पुलिस की जानिब से बर वक्त जो है वो कार्रवाई की गई और दोनों को वहाँ पे जो है मौके पे ही पकड़ लिया। पुलिस की अब जो है वो मज़ीद तफ्तीश भी जारी है। मुतलका पुलिस स्टेशन में भी पता लगाया पुलिस की जानिब से कि वहाँ पे एक लड़की जो नाबालिग लड़की है उसको जो है वो ये दोनों लड़के लेकर फ़रार हुए थे। वहाँ के मुतलका पुलिस स्टेशन के अंदर जो है इस इन इस मुतल्लिक जो है वो केस भी दर्ज किया गया था। ताहम जब पुलिस की जानिब से तफ्तीश की गई तो वहाँ पे कन्फर्म किया गया तो ये पाया गया कि एक लड़की को लेके कुछ लोग जो हैं वो फ़रार हुए हैं और उसके बाद इन लोगों को हिरासत में ले लिया। जहाँ ये बताया जा रहा है कि ये दोनों लड़के और लड़की जो इसको ना, जो ना, नाबालिग लड़की थी उसको अब जो है वो मुतलका पुलिस स्टेशन जो सूबा कश्मीर में है उसके जो है वो पुलिस एहलकार के जो है वो हवाले किया जाएगा। ज़रा के हवाले से ये भी पता लगाया जा रहा है कि जो पता अभी तक लगा है कि वहाँ से भी सूबा कश्मीर से भी पुलिस को जो है वो एक टीम भेज दी गई है इन लोगों को हिरासत में लेने के लिए। बाज़ाब्ता तौर पे आप तस्वीर देख रहे हैं राजौरी ज़िला की चिंगस इलाका की, जहाँ पे पीएसआई मान सिंह की क़यादत में एक नाका जो है वो लगाया गया था। इस दौरान गाड़ियों की चेकिंग भी जो है वो जारी थी, जिसमें ये पाया गया कि दो लड़के जो एक नाबालिग लड़की को लेकर फ़रार हो रहे थे। ताहम पुलिस की बर वक्त कार्रवाई और इन तीनों को हिरासत में ले लिया। पुलिस की जानिब से ये बताया जा रहा है कि अब इनको मुतलका पुलिस स्टेशन जो सूबा कश्मीर में है वहाँ से जो है वो एक टीम आ रही है, उनके हवाले जो है वो किया जाएगा। याद रहे कि ज़िला राजौरी में मंशियात फ़रोशों, बदमाशों व चोरों के साथ साथ बोवाइन स्मगलरों के ख़िलाफ़ जो है वो राजौरी पुलिस का शिकंजा कसता जा रहा है। ताहम इसी नतीजे में आज राजौरी के चिंगस इलाके में भी एक पुलिस की तरफ से जो है वो नाका लगाया गया, जिस दौरान दो लड़कों को हिरासत में लिया जो एक नाबालिग लड़की को लेकर फरार हो रहे थे। ये तस्वीरें आप बराह रास्त the World Relation की स्क्रीन के ऊपर जो है वो देख सकते हैं आप अपनी स्क्रीन पे कि कैसे जो है वो दो लड़के ये एक नाबालिग लड़की को लेकर फ़रार हो रहे थे। ताहम पुलिस की बर वक्त कार्रवाई और ज़राए के हवाले से जैसे ही पुलिस को ये खबर मिले तो फौरी तौर पर जो है वो पुलिस की तरफ से कार्रवाई की गई और दोनों लड़कों को हिरासत में ले लिया। लड़की को भी पुलिस ने अपने कब्ज़े में ले लिया। ताहम बताया जा रहा है कि अब मुतलका पुलिस स्टेशन जहाँ पे एक केस भी जो है वो इस मुतल्लिक दर्ज है, अब वहाँ पे जो है वो इन लोगों को पुलिस टीम के हवाले जो है वो किया जाएगा।